नमस्कार, मैसल्फ हेतल्दर्जी, फ्रम आईटियाई मनिनगर, वर्चिवर ट्रेनिंग प्रोग्राम मा आप सवनू हार्तिक स्वागत छे, मारो आजनो वीशय छे, थ्रेडिंग, प्लकिंग, एन्ड ब्लेचिंग, सुन्दर्था एस त्रीनो अधिकार छे, अने अनिचिये रुमाटी एस त्रीनी सुन्दर्तामा अवरोध रूप बने छे, जे स्त्रीने चहरा पर, हाथ पर, के पग पर, गाटा, काला, वाल छे, जेनो ग्रोथ वधारे छे, लेकि रुमाटीनो ग्रोथ वधारे छे, ते स्त्रीयो पोते आत्मगलानी अनुबावे छे अने तेना माटे ते चिंतानों विशय छे पहलाना जमानामा स्त्रीयो रूमाटी काडवा माटे चनानों लोट अने हर्दर जेवी चड़ी बुटियों उप्योग करती हती तेमज तुटी गयला माटलानी किनारी चेने आपने साधा सब्दों मा ठीकरू कईये छे ते ठीकरू घसीने के गरम राखनों उप्योग करीने गरम राखने हाथ औने पग उपर घसीने रूमाटी काडवानों प्रयातन करती आम प्राचिन समयनी स्त्रीयो पर सुन्दर रेवानों प्रयातन करती हती परन्तु हालना आधुनिक जमानामा विवित टेकनिक द्वारा अनिचिय रुहाटी ने दूर करी शकाई छे जेमके थ्रेडिंग, प्लकिंग अने ब्लीचिंग तेमा आपने सवप्रथम थ्रेडिंग विशे माहीती लेशू, थ्रेडिंग ज्या ज्या रुहाटी होई, त्या त्या करवाथी त्यानी रुहाटी दूर थाई छे, थ्रेडिंग ए चाइनीज पध्धती छे, आने आ पध्धती ए बीन खर्चार तेम मझ केमिकल रही चे, ते जिती वेक्ती नी स्कीन खेंचाई ने, तेमा तेने स्कीन मा रैसिस ना पड़े, थ्रेडिंग माटे 40 नंबर नो कोटन नो दोरो वप्राई छे, तेमाज थ्रेडिंग करया पची एस्ट्रिजन, लोसन अथ्वा मसाज क्रिप्ट उप्योग करवो, थ्रेडिंग करती जो वधारे पड़ती रूमाटी खेंचाई, तो वा दोराने भीनो करवा मा आवे छे, अने तेयार बाज थ्रेडिंग करवा मा आवे छे, थ्रेडिंग करती वक्खते गणी बदी बाबतों ने ध्यान मा राखवा मा आवे छे, थ्रेडिंग करती वक्खते पहला स्कीन पर टेलकम पावडर लगावी स्कीन ने बने तेटली खेंचवा मावे छे जे ना थी स्कीन खेंचाती ना थी परन्तू तेना पर रहेला अनिच्य वार दूर करी शकाए छे जेरे जेरे ठ्रेडिंग नो उपयोग आइब्रो पर करवानों होए तेरे साथे कातर नो पन उपयोग थाए छे ठ्रेडिंग करवा माटे टेलकम पावडर लगावा साथे जेरे जेरे वेक्ती ने वधारे पड़ती स्कीन रेड थे जाए तेरे तेना पर मसाज क्रीम के बरप पन लगावो पड़े छे ठ्रेडिंग करता पहला जिम सावधाने राखवी पड़े छे तेम तेम ठ चेहराना दरेक भाग पर करी शकाईचे चेमकि अपर लिप्स, अपर हेड, आइब्रोज, साइड ब्लोग, तेम चीन आद दरेक भाग पर थ्रेडिंग करेने अनि चेरूमाटी दूर करी शकाईचे तेम सुन्धर तामा वधारो करी शकाईचे थ्रेडिंग करें बाद चो वेक्तिने स्कीन मा वधारे पड़ता रेसिस थाए तो तेवी वेक्ति ए एस्ट्रिजन लोसन लगाऊ जुईए और थ्रेडिंग ना उप्योग द्वारा वेक्तिनी सुन्धर तामा वधारो थाएचे तेमाचे कोई केमिकल नो उप्योग न थवा तेरे गणा वाड एवा होईचे केजी खुब ना ना होईचे तेमाद तनी थिकने स्वधारे पड़ती होईचे जी थ्रेडिंग करवा थी खेचाता न थी औने स्कीन खेचाई जवानो भई रहेचे आवा समय प्लकर द्वारा ते वार ने खेची लेवामा आवेचे प्लक करती वार ने खेचता पहला टेलकव पावडर लगावों खुब चरोरी होईचे आम प्लकिंग एक पण बीन खर्चार अने केमिकल रहीत पत्तती छे अने तेना द्वारा खुब ज ओचा कें वाड हो एटले के खुब ज ओची रूमाटी होई तो तेने दूर करी शकाईचे अने केमिकल थी बच्ची शकाईचे त्रिजी पत्तती चे ब्लीचिंग गणि वेक्तिने थ्रेडिंग करवा थी खे प्लकिंग करवा थी वार नो ग्रोत वधी जवानी तथा वार ने थिकनेस वधी जवानी बहय होईचे आवा समय ते bleaching द्वारा वार ने चुपावी शके छे bleaching द्वारा हैर ने चुपावा माटे bleaching नो उप्योग करवा मावे छे परंतो bleaching एक केमिकल युगत पत्थाती छे तेना द्वारा स्कीन मा घणिवार प्रोब्लेम थाई शके छे पन जेस्त्रीयों ने ठ्रेडिंग करता बीक लागती होए, प्लकींग थी हेर नो ग्रोथ वदी जवानी फण बीक लागती होए तेवी स्त्रीयों, ब्लीचिंग ना उप्योग ध्वारा पताने सुन्धर्दा वधारी शक है जी ब्लीचिंग बैप्रकार मां बज़ार मां तैयार मले छे एक तो क्रीम ब्लीच औने बिजू पावडर ब्लीच क्रीम ब्लीच बनावा माटे एक चमची क्रीम ब्लीच नी साथे थोड़ो एक्टिबेटर पावडर नाखवा मावे छे अगाव एमने ब्लीच नो उप्योग करेलो छे 22 त्रिवो थोडो एक्टिवेटर पाउडर वधारे नाखीने तेनी स्ट्रोंग इफेक्ट मिल्वी शके छे ती वीच रिते पाउडर ब्लीच पाउडर ब्लीच मा एक चमची पाउडर ब्लीच चार्थी पांच टिपा एमोनिया हैड्रोजन पेरोकसाइड आट्थी दस टिपा अथवा थो पेश्ट बनावी शकाय देटलू प्रमाण मा लेवू तेनी साथे एस्ट्रिजन लोसन गोल् क्रीम ब्लीच वापर्ती वक्रते थेला थैनो ऐलर जिट टेस्ट करवा मा औवे छे गणी वार ब्लीच दी घणाने नुख्षान पण थेशके चे तो काणनी पाछर ना भागमा सेच ब्लीच लगावा मा मावे छे 5 मिनित राजवा मा अवे छे जो वेक्ति ने सहन थाई तेवी बढ़त रहा थाई तो वान दोने तेने ब्लीच योग्य रहे चे परन्तु जो कोई वेक्ति ने सहन जिन थाई इटली बदी बढ़त रहा थाई तो तेवी वेक्ति ये तेनी sensitive skin केवाई अने तेमने bleach नो उपयोग करवो हिताव नथी आवी वेक्ति ये bleach नो उपयोग टालवो जुए जो वेक्ति ने bleach लगावया पछी थोड़ुक सहन करी शकेचे अथवा योग्य लागेची तो आवी वेक्ति ब्रस द्वारा आखो थी थोड़ा दूर अखा फेज उपर ब्लीच लगावी शकेचे अने तेने रुवाँटी थी बच्ची शकेचे अथवा तो तेना द्वारा तेनी रुवाँटी तेना skin जिवा कलर नी एटले के सोनेरी रंग नी थाई जाएचे तेनी सुन्दरतामा वधारो करेचे जो वेक्तिनी स्कीन खुप गोरी छे अथवा तेने स्ट्रोंग इफेक्ट जोईएचे तो आवी वेक्तिनी स्कीन साथे तेनी रुवाँटी नो कलर बढ़ी जाए ते माटे तेवी वेक्ति ये ब्लीच लगावया पची 15-20 मिनिट सुन्दे तेने राखवामा वेचे पची जिया अपर लिप्स के साइड ब्लोक्स जिया रुवाँटी नो भाग वधारे छे तेवी चेग्या है स्पेट्यूला एटले के क्रीम ब्लीच नीची स्पून जो वेक्ति नी स्कीन गहूं वरनी छे औने तेने वधारे पड़ता सुनरी भारतेना फेस पर योग्य न लागी तेवा होय तो तेवी वेक्ति ये ब्लीच नो उप्योग बारती 15 मिनिट करवानों होय छे तेयार बाद तेने पन अगाव जानी गया तेम जिया रुवाँट ये नो भाग वधारे छे तेवी चे ग्याए ब्लीच स्पून थी चेक करवाम आवे चे अने तेयार बाद चैराने क्लीन करवाम आवे चे जे वेक्ति नी सकीन डार्क कलरनी छे छत्ता तेई ब्लीच नो आगरह राखे छे तो तेवी वेक्ति आट थी 10 मिनिटाज ब्लीच राखवानू होई छे अन्ने त्यार बाद चेहराने क्लीन करवानों होई छे ब्लीच द्वारा ततकलिक स्कीन ने इंस्टंट गलो मले छे पर एक गलो एक दरेक वेक्ति ने सूट करतो नथी आ माटे दरेक वेक्ति ये जरे ब्लीच नो उप्योग करता होई त्यारे तेना विसेने विस्त्रुत जान करी लेवी जोई ये तेमा तेनो टेस्ट पन करी ब्लीच अनुकूल आवे छे औने एनित पासे फेशियल करावानो समय न थी तो आवी वेक्ति ये ब्लीच नो उप्योग करी शके छे ते खुबज सरर ताथी करी शकाई छे औने तेना द्वारा गलो पन फटा-फटा भी जाई छे परन्तु आ ब्लीच नो उप्योग क्यार जाते करवानों आगर न राखो कारांके तेमा केमिकल आवतु होवाती गणिवार तेना थी नुक्षान पन खुब मोटू थाई शके छे माटे इस्टांडर कम्पनीना ब्लीच परवानों आगर राखो तथा अनुभवी ब्यूटिसन पासेज ते करावानों आगर राखो जोईए ब्लीच करती वोखते ध्यानमा राखवानी बाबतो ब्लीच करती वोखते जे वेक्तिनी स्कीन बहुँ सेंसिटीव छे ते वी वेक्ति ये ब्लीच करवानों आगर राखो जोईए ने तेमाज जो तमारा फेस पर वधारे पड़ता खील छे कोई एवा सेप्टिक पिम्पल छे अथ्वा तमने के रेसिस थाया छे कि कोई कापा पड़ी गया छे तेमाथी ब्लर्ड निकरतु हो तो एवी वा समये ब्लीच नो उप्योग टालवो जोईए करनकि ए केमिकल जो स्कीन साथे भली जाए तो तमने खुब मोटू नुक्षान थाई शके छे आवेज रिते ब्लीच ना गेर फाइदा पन एटलाच छे ब्लीच मा एमोनी आवेचे जी स्कीन माठे खुबच खराब छे ते स्कीन ने रह बनावेचे अने लामबा गाले स्कीन ने ब्लैक पन करीदे छे आम ब्लीच नो उप्योग करती वखते तेनी माहिती लेवी खुब जरूरी छे अने योग्य अनुभवी ब्यूटिशन पासेज तेनो ब्लीच वापरानों के ब्लीच करावानों आगर राखो जोईए आम ब्लीच ना घणा फाइदा छे साथे नुक्षान पन छे ते जाने लेवी खुब जोईए आपने अविश्त्रूत माहिती लिदी त्यार बाद आपने थोड़ा फोटा छे आपने पासे चेनो आपने जोईने चाने शकेशू के आइब्रो करवाती आखोनी सुन्दर ता केवी बदारी शकाई छे तथा ब्लीच नो उप्योग क्या-क्या केव कि छाणियां सरुवातिन आ पोस्टर मा थ्रेडिंग किवी रीते करवो त्यनी महिती अप्पामावी जे अन्य थ्रेडिंग कर्या बाद आ ब्रो केटली सुन्दर लागी शकेशू आखोनो आकार पण केटलो सुन्दर बनावी शकाई छे, ते जानी शकाई छे थ्रेडिंग करवाती जे नानावाल रई गया छे, तेने पलकर द्वारा आचीत्रमा बतावा मावी छे पलकर द्वारा केवरीते खेंची शकाई छे, साथे साथे एक इलेक्ट्रोलिसिस पध्धती पण वेचे, तेना द्वारा पण रुमाटी ने दूर करी शकाई छे, परन्तु देख खुबज खर्चाल पध्धती छे आ पिच्चरमा आपड़े जोई शक्ये छे कि एहां अपर लिप्स पर खुबज रुमाटी छे, जे खुब खराब लागे छे, सुन्दर तामा अवरो धुभो करे छे परन्तु थ्रेडिंग कर्या बाद आ वेक्ती ना लिप्स अने अपर लिप्स खुबज सुन्दर लागी राया छे गणिवार वेक्ती ने जेहरा पड़ खुब रुमाटी वोई छे, जे खुब खराब लागे छे तो आवा समय आ खराब रुमाटी ने ब्लीचिंग द्वारा दूर करी शकाएचे, अथवा डांकी शकाएचे परन्तु अटली बदी रुमाटी होई त्यारे, अने जो ब्लीचिंग अनुकूल न आवतु होई त्यारे थ्रेडिंग के प्लकिंग करी शकातू न थी, तो आवा हैर ने दूर करवा माटे बैकसिंग नो पन उप्योग करवा माँ आवे छे तमे जो इशको चो आवे चित्र माँ, के पहला रुमाटी वालो चेरो केवो लागे छे, अने रुमाटी घाडिया पची न चेरो केटलो सुन्दर लागे छे आईब्रो माँ आपन आपने जोई शक्ये छे, के पहला थ्रेडिंग नथी करेलू, शेप नथी आपेलो, तो त्यारे आखो, अने आईब्रो नो शेप क्यो लागी रहो चे त्यार बाद केवो सुन्दर आपनने चित्र देखाई रहो चे आऊ-विजिंग नवराद ब्लीचिं माँ वयकती ने आवी ब्लेक स्कीह होय एन अने इंस्टन अटलो न सुन्दर गलो मली शके छे अन्ने वेकती सुन्दर देखाई शके छे ब्लीचिंग नव उपीग करता पहला झो तंहारे पींपल्स होय, कोई कापा होय ची खुब तमने नरी आखे न देखाता हुए पण ए स्कीन मा जो ब्लीचिंग भली जाए तो एना थी खुब नुक्षान थाएचे तेरे आवो मेगनिफाइन ग्लास न उपयोग करीने तमें स्कीन ने चेक करी शको छो खणिवार ब्लीचिंग न उपयोग अपने वाद करीतें कि तेनु खुब मोटू नुक्षान चे जो ब्लीचिंग न उपयोग करती वखते दिहान राखवामा न आवे एमोनिया वधारे प्रमाण मा थाई जाए अथ्वा एक्टिवीटर पावडर न उपयोग वधू प्रमाण मा थाई जाए तो ब्लीचिंग न उपयोग बाद स्कीन केटली वधी बन थाई गे चे अने उपरती वेक्तिनी सुन्दर नामा पन अवरोद उबो थायोचे तो आप अद्रश्ट्यों जोईने नक्की करी शको छो के ब्लीचिंग न उपयोग जाते कराए किस आरा प्यूटिशन पासे करावो जोईए अहीं आप सब ब्लीच न उपयोग जोई रहा छो ब्लीच के विरी ते लगावा मा आवे छे ब्लीच ने फेइस उपर पूरा फेइस उपर आवे ते ब्रस द्वारा लगावा मा आवे छे एने आखो थी दूर राखो जोईए ब्लीच माँ केमिकल आवतु होवा थी आखोने नुक्षान थाई शके छे माटे तेने लगावानी पद्धती पन योग्य होवी जोईए आच इत्रमाँ आप जोई शको छो के अपर लिप्स मा रूमाटी छे तो तेने ब्लीच के थ्रेडिंग द्वारा दूर न करता तेमा वेक्सिंग नो अप्योग थाई रहोचे अने वेक्स द्वारा पन आरी ते रूमाटी काडी शकाई छे गणीवार वेक्तिनो फेस क्लीन होए परंतु तेना अपर लिप्स मा जरूमाटी आवेली होए तो अपर लिप्स मा फक्त आविरिते ब्लीचीं लगावीने ते रूमाटीने डांकी शकाई छे अने सुनदर्तामा वधारो करी शकाई छे ब्लीच ने आखा बोडी पर पन करी शक्काईचे गणिवार वेक्तीना बोडी पर जीना जीना खुब जवाल होईचे चेरे साडी पहरवानी होई त्यारे बेकलेस ब्लाउज होई तो त्यारे आवा जीना वाल इस सुन्दरतामा अवरोध उभो करेचे माटे आवरी ते बोडी ब्लीच पर करावी शक्काईचे परन्तो ते अनुबवी ब्यूटीशन पासेज करावानों आगर राखो जुगे अध्यारे आधुनिक जमानामा अनिचिय वार दूर करवा माटे एटले के रूमाटी दूर करवा माटे विविद मशीनरी पन आवी ग पर प्लीचिंग करें वगर नो फेज छे ँड़ साइट छे एटलो सुंदर आवेलो प्लीचिंग करें आवेड ब्लीचिंग दुखें प्लीचिंग द्वारा गलो तत्कलिक मिल भी शकाईचे परन्तु तेना गेर फायदने जानेलेवा खूब जरोरी छे आपिचे माल् देखाई रहाँ छे आ पिच्चर माँ चे नानो पिच्चर चे तेज मोट्टू करीने बतावी छे एमा पन अपर लिप्स पर बन्नेव साइट रुमाटी दर्शावेली छे अने आटली रुमाटी माटे थ्रेडिंग करावू वधारे योग्य रहे छे थ्रेडिंग द्वारा तम्हे तमारी सुन्दर तामा वधारोo करी शक्को छो आम अनी चिये रुमाटी ने दूर करवा माटे अथ्वा ढाकवा माटे आपने आजे थ्रेडिंग प्लकिंग अने बलीचींग नो जे उप्योग जो तेना विशे जे माहिती जोई अनने तेना विशे आप जांई श